तो लीजिए सुनिए आदर्श हिन्दू होटल का पंचम अध्याय, लेखक विभूतिभूषण बंदोपाध्याय। सवेरे उठकर हजारी ठाकुर राना घाट चला आया। होटल में पांव रखने के से पहले ही उसे डर लगने लगा। मालिक और पद्महरी उसे जाने क्या क्या कहेंगे। एक दिन की गैर हाजिरी के लिए कैफियत देते देते उसकी जान पर आ बनेगी। और हुआ भी ठीक वैसा ही। अंदर जाने के रास्ते में ही बैठे थे बेचू चक्रवर्ती खुद मालिक। हजारी को देखकर हाथ का हुक्का नीचे रखकर उन्होंने कड़ी आवाज में कहा, कल कहाँ थे ठाकुर? हजारी ने झूठी बात नहीं की। घर पर कोई बीमार हो गया था जैसी गड़ी हुई झूठी बात भी कभी नहीं वह बोलता। उसने कहा, बहुत दिनों से के बाद घर गया था मालिक, लड़के बच्चे कैसे हैं, इसी से एक दिन। तो बिना कुछ कहे समझे इस तरह होटल से भाग जाने का मतलब क्या है? तुम किससे छुट्टी लेकर गए थे? इस बात का जवाब हजारी नहीं दे सका। घर पर पूरियां देने गया था यह कहते नहीं बनता, वह चुप रह गया। पद्दोमरी ने ठीक बात कही, तुम्हारे हाड़ हाड़ में बदमाशी भरी है ठाकुर, देखने में भले आदमी लगने से क्या होता है? इतने बड़े होटल का खाना पकाना छोड़कर किसी से कुछ कहे सुने बिना तुम एकदम लापता हो गए। अरे मैं कहता हूँ नाक का पानी आँख का पानी सभी मिलकर गांजाखोर नमक हराम कहीं का, चलाकी करने को दूसरी जगह नहीं मिली। बेचू चक्रवर्ती के गले की तेज आवाज सुनकर पद्दो मेहरी यह देखने आई थी कि मामला क्या है। दरवाजे में झांक कर हजारी को देखते ही बोली, अच्छा कैसे, फिर कैसे दिखाई पड़े? कल तो मैंने कहा था ना और जरूरत नहीं, इस आफत को मालिक विदा ही कर दें। गांजा पीकर नशे में धुत जाने कहाँ पड़ा था, चेहरा नहीं देख रहे? हजारी ठाकुर ने घबरा कर दीवार में कील के सहारे टंगे छोटे आईने में अपना चेहरा देखने की कोशिश की। पता नहीं पद्ममारी ने उसके चेहरे में क्या देख लिया। गांजा तो दूर रहा, सवेरे से उसने एक बीड़ी तक नहीं पी। जाओ, कल ठेके पर एक रसोईया बुलाया गया था, उसकी मजदूरी एक रुपया और जलपान का चार आना इस महीने की तुम्हारी तनख्वाह से काटे जाएंगे। इसके बाद अगर फिर ऐसा हुआ तो उसी दिन तुम्हें निकाल कर बाहर करूंगा, याद रखना। बेचू चक्रवर्ती ने अपनी राय जाहिर की। हजारी शर्मिंदा होकर रसोई घर में जा घुसा, लेकिन वहां भी उसका छुटकारा नहीं। मालिक के हाथ से छुटकारा पाने पर भी पद्दो मेहरी के हाथ से इतनी आसानी से छुटकारा मिलना मुश्किल है। पद्दो मेहरी हजारी के पीछे ही पीछे रसोई घर में आकर बोली, वे लोग तुम्हारा काम नहीं करेंगे, और क्यों करे? आज अकेले हाड़ी चढ़ाओ, जैसे बदमाश हो वैसे ही तुम्हें सजा मिलनी चाहिए। अकेले बड़ी देगची उतारो, माड़ पसाओ, ग्राहकों को भात परसो। कल मुंह बंद करके उस बामन ने अकेले सारा काम किया है। नवाब के बेटे तो गांजा पीकर जाने कहाँ पड़े हैं और उनके चलते सब लोग खटकर मरेंगे। गुस्से के मारे पद्मरी भूल ही गई कि अभी ही बेचू चक्रवर्ती ने कहा कि कल हजारी के बदले ठेके का महाराज रखा गया था, जिसकी मजदूरी उसकी तनख्वाह में से काटी जाएगी। हजारी ने अचरज से कहा, अकेले कैसे? अभी तो मालिक ने कहा ठेके का महाराज रखा गया था।
पद्दो मेहरी ने बात संभालने की कोशिश की। रखा तो गया था, ना रखा जाता तो क्या होता? मालिक बाबू ने क्या तुमसे झूठी बात कही? अगर कोई रसोईया ना मिलता, ठाकुर अकेले ही सब करता ना। तुम्हारे साथ सवाल जवाब करने की फुर्सत नहीं है मेरे पास। मुर्शिदाबाद वाली गाड़ी का वक्त हुआ, अभी स्टेशन वाले ग्राहक आ पहुंचेंगे। झटपट दाल छौंक दो और पंचमेल भुजिया चढ़ा दो। मुर्शिदा वाली बाद वाली गाड़ी हड़बड़ाती हुई प्लेटफार्म पर आ खड़ी हुई। अब कुछ ग्राहकों की भीड़ होगी। हजारी छोटी देगची में हाथ डालकर दाल छौंक रहा था कि इसी समय बाहर के गद्दी वाले घर से बेचू चक्रवर्ती के ऊंचे गले की आवाज और कहा सुनी सुनकर हजारी रसोई घर के दरवाजे पर आ गया और बाहर के कमरे की ओर देखने लगा। ये यतीश भट्टाचार्य के साथ मालिक की कहा सुनी हो रही थी। यतीश भट्टाचार्य इस होटल के पुराने ग्राहक हैं। पहले नगद दाम देकर खा जाया करते थे, लेकिन इधर छह महीनों से माहवारी हिसाब में खाते हैं। उम्र पचास बावन, चेहरा मलेरिया के रोगी जैसा, माथे के केश प्राय सफेद हो गए, रंग पहले गोरा था, अब जलकर आधा काला हो गया है। पोशाक एक मैली धोती, बदन में लट्ठे का मैला कुर्ता और पांव में बदरंग कैनवस का जूता। बेचू चक्रवर्ती कह रहे हैं, नहीं नहीं, आप कहीं और बंदोबस्त कीजिए भट्टाचार्य बाबू, मुझसे नहीं होगा, साफ बात है। मैंने होटल खोला है दो पैसा कमाने के लिए, अन्न क्षेत्र तो खोला नहीं। यतीश भट्टाचार्य कह रहे हैं, रुपयों की आप फिक्र मत कीजिए चक्रवर्ती बाबू, एक महीने का बकाया मैं एक साथ दे दूंगा। नहीं साहब, आप कहीं और कोशिश कीजिए, जो गया गया, आपको खिलाकर अब मैं और नहीं फंसना चाहता। यतीश भट्टाचार्य ने खासी नरम आवाज में कहा, नहीं नहीं, फंसिएगा क्यों, मैं पाई पाई चुका दूंगा, लेकिन मालिक बाबू मैं जरा चक्कर में पड़ गया हूँ और जैसे खा रहा हूँ वैसे कुछ दिन और खा लेने दीजिए, अगले महीने की पहली दूसरी। अरे नहीं साहब, अगले महीने की पहली दूसरी में अभी बहुत देर है, वैसा अब और नहीं चलेगा, आप कहीं और देखिए। यतीश भट्टाचार्य का चेहरा देखकर हजारी को लगा वह बहुत भूखा है, सवेरे से कुछ खाया नहीं। मालिक उसे दुत्कार दे रहे हैं, यह क्या अच्छी बात है? हो सकता है किसी तकलीफ में पड़ गया हो। अरे नहीं हो तो दो मुट्ठी अन्न के लिए कोई इतनी खुशामद थोड़ी ना करता है। हजारी की इच्छा हुई कि वह कहे, मालिक बाबू इस वक्त मैं खाना नहीं खाऊंगा, कल गांव में एक जगह निमंत्रण खाने से पेट में तकलीफ है, ना हो तो मेरे हिस्से का भात ही भट्टाचार्य बाबू को खिला दे। लेकिन ऐसा कहना मालिक का अपमान करना होगा, और खास तौर से तब जब पद्दो उसे जीवित ही नहीं छोड़ेगी। आखिर यतीश भट्टाचार्य बिना खाए ही चले गए। हजारी ने सोचा, आह पुराने ग्राहक हैं, उनको एक थाली भात दे देने से होटल का कितना नुकसान हो जाता। मैं अगर कभी होटल खोलूंगा तो खाने के लिए आए किसी को नहीं लौटाऊंगा, इससे चाहे होटल बंद हो जाए या बना रहे, एक तो भात की कमाई उस पर भूखे को लौटा दूंगा।
रेल से उतरे यात्री खाने के लिए आ गए। खाने के कमरे में खूब भीड़ है। मोती आज दस बारह आदमियों को बुला लाया। पद्दो ने आकर कहा, दस थाली परसों, दो थाली निरामिष आलू का सालन देना। आधे घंटे बाद मुर्शिदाबाद वाली गाड़ी के ग्राहक जब चले गए तो अचानक बनगांव वाली गाड़ी के समय कुछ लोग खाने आ पहुंचे। डेढ़ बज रहा था। इस समय आमतौर पर नए लोग नहीं आते, इसलिए जब पद्दो ने पुकार कर कहा, पांच थाली देना ठाकुर, तो हजारी ने उसे बुलाकर चुपके से कहा, दाल तो बिल्कुल नहीं है, दो आदमियों के लिए भी होगी या नहीं? देगची के पास आकर पद्दो मेहरी ने झुककर देखा, फिर धीमे से बोली, अरे यह तो कुछ है ही नहीं, अब ग्राहकों को खिलाऊंगी कैसे? कसूर तुम्हारा ही है। जब दाल कम हो रही थी और दो दो गाड़ियां आने को बाकी थी तो थोड़ा मार माड़ मिलाकर छौंक क्यों नहीं दिया? कितनी बार यह बात तुमसे कही जा चुकी है। माड़ है? हजारी ने कहा, है। है तो दो कटोरी डाल दो, थोड़ा नमक डालकर गर्म कर लो, मुंह बाकर देख क्या रहे हो? हजारी ने इस तरह का काम कभी नहीं किया, करते उसको उलझन होती है। वह सचमुच अच्छा रसोईया है, जानबूझकर अपने हाथ की रसोई बर्बाद करने की इच्छा उसकी नहीं होती और इस तरह ग्राहकों को ठगना भी नहीं चाहता। लेकिन पद्दो मेहरी का हुक्म मानने के लिए के सिवा उसके पास दूसरा उपाय क्या है? लाचार होकर दाल में माड़ मिलाकर ग्राहकों को विदा करना था। उस दिन उसे छुट्टी मिली लगभग डेढ़ बजे और जरा लोट पोट करने के बाद धूप थोड़ी ढल गई तो वह अपनी आदत के मुताबिक चूर्णी नदी के किनारे टहलने निकला। इधर कई दिनों से नदी के किनारे नहीं गया। उस परिचित निर्जन नीम गाछ के नीचे बैठकर और पेड़ के तने का सहारा लेकर खेवा घाट की ओर शांतिपुर जाने के रास्ते की ओर टकटकी लगाकर नहीं देखा। जगह अच्छी लगती है और वहां जाकर बैठते ही हजारी के मन में होटल के बारे में तरह तरह के नए ख्याल आते हैं। किसी दूसरी जगह ऐसा नहीं होता। आज वहां जाकर बैठते ही हजारी के मन में पहले यह ख्याल आया कि होटल चलता है रांधने के गुण से। जो लोग पैसा देकर खाने आते हैं वे अच्छी चीज खाना चाहते हैं, माड़ मिली दाल खाने से नहीं आते। पद्दो मेहरी के बुरे बर्ताव के चलते बेचू चक्रवर्ती का होटल एक दिन उठ जाएगा। इस बीच उसका अपना होटल भी खुल जाएगा और उसके रांधने के गुण से ही तो होटल चलेगा। अचानक हजारी ने देखा यतीश भट्टाचार्य चूर्णी की सेवा घाट पर खड़े हैं, शायद उस पार जाएंगे। भट्टाचार्य जी, ओ भट्टाचार्य जी! यतीश ने सिर घुमाकर देखा और वे हजारी के पास आ गए। कहाँ जा रहे हैं? जरा फूले नवला जा रहा हूँ, मेरे साड़ू रहते हैं उन्हीं के यहाँ। आज देखा ना हजारी अपने चक्रवर्ती बाबू का बर्ताव, मैं क्या रुपए ना देता? दोपहर के समय बिना खिलाए कह दिया कि दूसरी जगह कोशिश कीजिए। भात बेचने वाला ब्राह्मण अगर छोटा आदमी ना होगा तो और क्या होगा। अच्छा बीड़ी है, निकालो तो एक।
हजारी से बीड़ी लेकर उसे सुलगाकर बोले, दो सौ झाड़ू मारू शहर के माथे पर, अब मैं यहाँ नहीं रहने वाला, फूले नवला जा रहा हूँ। मेरे बड़े साड़ू पार्वती चक्रवर्ती वहाँ के एक नामी आदमी हैं। पार्वती दादा ने एक बार कहा था अपनी जमींदारी कचहरी में नौकरी दिला देंगे। पाल चौधरियों की जमींदारी है, बहुत बड़ी कचहरी है, वहीं जा रहा हूँ, कोई ठिकाना लग जाएगा। हजारी, भट्टाचार्य बाबू आप बुरा ना माने तो एक बात कहूँ। क्या? रुपए पैसे इस वक्त मेरे पास बिल्कुल नहीं है, ये कह देता हूँ, लेकिन देखना मैं रखूंगा नहीं, खाने का पैसा पहले चुका दूंगा तब कुछ करूंगा। यह बात तुम अपने चक्रवर्ती बाबू से कह देना। हजारी, मैंने रुपए पैसे की बात नहीं कही, मैं कह रहा था कि आपने खाना खा लिया। भट्टाचार्य बाबू ने तनिक भी सोचे बिना तुरंत जवाब दिया, नहीं, कहाँ खाता, इतना दिन चढ़े चक्रवर्ती बाबू के होटल से लौटने के बाद कौन मेरे लिए भात लेकर बैठा था। हजारी ने खप से यतीश का दाहिना हाथ पकड़कर कहा, मेरे साथ चलिए भट्टाचार्य बाबू, आज मैं आपको खाना बना बनाकर खिलाऊंगा, आइए मेरे साथ। कहाँ कहाँ, अरे नहीं हजारी, आज वह सब रहने दो, मैं नाश्ता पानी करके अब ऐसी कुबेला में। हजारी सहज ही छोड़ने वाला नहीं। उसके होटल का एक पुराना ग्राहक आज पैसा ना होने की वजह से सारा दिन भूखा रहकर रानाघाट से चला जा रहा है। ना जाने क्यों हजारी जैसे इसके लिए भी अपने को ही दोषी मान बैठा। यतीश भट्टाचार्य ने कहा, लेकिन मैं अब तुम लोगों के होटल नहीं जाऊंगा आचार्य। अच्छा, जब तुम नहीं मानते तो कुछ नाश्ता पानी ही करा दो। होटल में आपके लिए को क्यों ले जाऊंगा, आइए ना, नाश्ता पानी नहीं, मैं भात बनाकर आपको खिलाऊंगा। यतीश भट्टाचार्य ने घबरा कर कहा, नहीं नहीं तब मैं नहीं तब मैं आज फूले नवला नहीं जा सकूंगा, आज तो वहां पहुंचना ही है। पास ही कुसुम का घर था। एक बार हजारी ने सोचा भट्टाचार्य को वहां ले जाऊं, आखिर सोच समझकर वैसा ही किया, नहीं तो इस भले आदमी को वह कहाँ बैठा कर खिलाएगा। कुसुम का घर का दरवाजा खटखटाते ही कुसुम ने आकर दरवाजा खोल दिया। हजारी को देखकर वह हंसती हुई कुछ कहने ही जा रही थी कि अचानक यतीश भट्टाचार्य पर नजर पड़ते ही लज्जित होकर धीमी आवाज में बोली, बाबा ठाकुर कैसे आना हुआ और साथ में यह कौन है? इन्हीं के लिए तो आया हूँ, ब्राह्मण हैं, दिन भर के भूखे हैं, मेरी जान पहचान के हैं, हमारे होटल के पुराने ग्राहक हैं। इनके पास पैसे नहीं थे, इसलिए मालिक ने इन्हें खाना नहीं दिया। ये बिना खाए पिए शांतिपुर चले जा रहे थे। मुझसे मुलाकात हुई तो मैं पकड़ लाया, इन्हें कुछ खिलाए बिना तो नहीं छोड़ा जा सकता। जाकर जरा बाहर का कमरा तो खोल दो। कुसुम झटपट बाहर के कमरे का दरवाजा खोलने चली गई। यतीश भट्टाचार्य कुछ दूर पर खड़े हो गए। हजारी ने उन्हें पुकार कर बाहर के कमरे में बैठाया। उसके बाद घर के अंदर जाते ही कुसुम ने परेशान स्वर में कहा, क्या करेंगे बाबा ठाकुर, खाना बनाएंगे? मैं सारा इंतजाम किए देती हूँ और इस बीच घर में जो कुछ है बाबा ठाकुर को देती हूँ। क्यों?
हजारी ने कहा, खाना बनाकर खिलाने से तो नहीं बनेगा कुसुम, ये रुक तो नहीं सकेंगे, फूले नवला जाएंगे। मैं बाजार से खाना लिए आता हूँ, यहाँ सिर्फ बैठाने के लिए लाया हूँ। कुसुम ने हंसकर कहा, बाबा ठाकुर आप परेशान ना होइए, मैं जलपान का सारा इंतजाम किए देती हूँ। मेरे घर में सब कुछ है, घर में रहते हुए बाजार से खाना लाने क्यों जाएंगे? मेरे घर में जब ब्राह्मण के चरणों की धूल पड़ी है तो मेरे घर में जो कुछ है वहीं खाने को देती हूँ। लेकिन बाबा ठाकुर उनके साथ आपको भी याद रखिए। हजारी कुछ कहे उसके पहले ही कुसुम घर के अंदर चली गई। लाचार हजारी बाहर के कमरे में यतीश भट्टाचार्य के पास चला गया। यतीश ने पूछा, क्या यह तुम्हारे किसी रिश्तेदार का घर है? नहीं, ये लोग घोष वाले हैं। इस घर में मेरी धर्म की बेटी की शादी हुई, अभी जिसने दरवाजा खोला था ना, वही लड़की है। लगभग पंद्रह मिनटों के बाद झन झन करके जंजीर बज उठी तो हजारी बाहर के कमरे के भीतर वाले दरवाजे पर जा खड़ा हुआ। खड़ा होकर दरवाजे के बाहर देखते ही अचरज में पड़ गया। दो साफ सुथरे आसन बिछे थे, दो कटोरियों में गर्म किया हुआ दूध, दो थालियों में कटे हुए फल, बड़ा बताशा, छेना, छेद किए हुए दो ढाब रखे हुए थे और झकाझक मजे हुए दो गिलासों में भरा पानी था। हंसती हुई कुसुम ने कहा, उन्हें बुलाइए, सेवा करने को कहिए। घर में जो कुछ था दोनों जने मुंह में डाल लीजिए। लेकिन सो तो हुआ, लेकिन मुझे जरूरत, इसकी जरूरत क्या थी कुसुम? बेटी का घर है, बिना कुछ खाए आप कैसे चले जाते? बुलाइए उन्हें। यतीश भट्टाचार्य खाने बैठे तो जिस तरह बड़े बड़े कौर निकलने लगे, उसे देखकर जान पड़ा कि वे बहुत ही भूखे थे। उनकी थाली में जरा सा भी कुछ बचने नहीं पाया। भोजन के बाद कुसुम ने पान बनाकर बाहर के कमरे में भेज दिया। चलने के वक्त यतीश भट्टाचार्य ने कहा, अपनी बेटी को जरा बुलाओ हजारी, आशीर्वाद देता जाऊं। कुसुम आई, गले में आंचल डालकर उसने दोनों को प्रणाम किया। यतीश भट्टाचार्य ने कहा, सुनो बेटी, दिन भर सचमुच ही मैंने कुछ नहीं खाया था, तुम्हारे यहाँ जी भर कर खाया। तुम बहुत अच्छी लड़की हो, बाल बच्चों के साथ सुख से रहो, यही आशीर्वाद देता हूँ। यतीश भट्टाचार्य के साथ हजारी लौट आया। रास्ते में आकर उसने कहा, भट्टाचार्य बाबू, बहुत दिनों से मेरी इच्छा है कि मैं खुद का एक होटल खोलूं, आपकी क्या राय है? अरे सहज ही खोल सकते हो, बड़े फायदे का रोजगार है, मैं तुम और तुम्हारे बूते का भी है। तुम मन के बड़े साफ हो, लेकिन पैसों का क्या उपाय करोगे? अरे उसी का तो सारा झगड़ा है, नहीं तो कब का खोल चुका होता। देखिए ना, कोशिश में तो हूँ, छोड़ूंगा नहीं। मेरी इस बेटी को देखा है ना कुसुम, एक बार रुपए देने चाहे, लेकिन उससे लेना क्या अच्छी बात है। गरीब बेवा है, उसकी थोड़ी सी पूंजी मैं क्यों लेने जाऊं, इसी से मैंने नहीं लिए। लूं तो वह अब भी दे देगी, लेकिन वह बहुत ही थोड़े से रुपए हैं, उससे होटल नहीं खोला जा सकेगा।
चूर्णी के खेवा घाट पर आकर यतीश ने कहा, अच्छा चलू हजारी, तुम अब होटल खोलोगे तो मैं तुम्हारा बंधा ग्राहक बनूंगा। तुम इसे गांठ बांध लो, मैं और कहीं नहीं जाऊंगा। तुम्हारी तरह का खाना कितने ठाकुर बना सकते हैं? मैं जो बेचू चक्रवर्ती के होटल में जाता था तो तुम्हारा बनाया निरामिष खाना खाने के लोभ से ही जाता था। तुम्हारा होटल खूब चलेगा, कहे देता हूँ। इस तरफ तुम्हारी तरह खाना बनाने वाला कोई नहीं है। यतीश भट्टाचार्य तो चले गए, लेकिन उनकी आखिरी बातें हजारी के मन में बहुत बड़ा बल और प्रेरणा दे गई। वह जानता है कि उसके हाथ का बना खाना बढ़िया होता है, लेकिन खाने वाले के मुंह से वह बात सुनने पर ही तो तृप्ति होती है। भूखे ब्राह्मण को उसने खिलाया तो था, लेकिन हजारी के मन में आनंद और उत्साह का ख्याल करते हुए वह बड़ा मूल्यवान और सार्थक प्रतिदान है।